नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TNP News में और मैं हूं आपके साथ मिशा सिंह। बढ़ते हैं खबरों की ओर। Himachal प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर गहमा गहमी बढ़ती जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिलासपुर में बुधवार को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान यानी कि एम्स का उद्घाटन करेंगे। इसके साथ ही वह एक रैली को भी संबोधित करेंगे। इस बीच खबर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस बार दशहरा Himachal प्रदेश में मनाएंगे। वह बुधवार को ही कुल्लू के विश्व प्रसिद्ध दशहरा रथ यात्रा में हिस्सा लेंगे। कुल्लू का यह दशहरा विजयदशमी के दिन शुरू होता है। उधर बिलासपुर में पीएम मोदी के दौरे के संदर्भ में बीते गुरुवार को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने व्यवस्थाओं की समीक्षा करते हुए संबंधित अधिकारियों को यात्रा को यादगार बनाने के निर्देश जारी किए। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली से सटे गुरुग्राम के उद्योग विहार फेज वन में एक बिल्डिंग गिर गई है, जिसमें दो से तीन मजदूरों के फंसे होने की आशंका है। हालांकि एक मजदूर को बाहर निकाल लिया गया है। जानकारी के मुताबिक बिल्डिंग का ध्वस्तीकरण चल रहा था, तभी अचानक बिल्डिंग ढह गई, जिसमें वहां काम कर रहे कुछ मजदूर मलबे में दब गए। फायर ऑफिसर ललित कुमार के मुताबिक हादसे की सूचना मिलते ही राहत और बचाव दल मौके पर पहुंचा और एक मजदूर को मलबे से बाहर निकाला। अक्टूबर का महीना चल रहा है, लेकिन मानसून की विदाई अभी तक नहीं हुई है। देश के कई हिस्सों में मानसून अभी भी सक्रिय है। मौसम विभाग के मुताबिक साइक्लोन नोरू की वजह से बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने चक्रवाती परिसंचरण के चलते दक्षिण पश्चिम मानसून की विदाई में देरी होगी। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली एनसीआर में सोमवार यानी कि आज मौसम साफ रहेगा, जबकि दक्षिण के कुछ राज्यों में बारिश का सिलसिला जारी है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और Himachal प्रदेश में 6 अक्टूबर से फिर से झमाझम बारिश होने की संभावना जताई गई है। देश और प्रदेश की तमाम खबरें देखने के लिए बने रहिए TNP NEWS के साथ।